हलो एड़ीवन टेक्नो पीड़ा में असीफ और आज हम बात करने वाला है शौमी के तब से एक नए फोन आने वाला है इस पन जिसका नाम है शौमी 12T और शौमी 12T प्रो वैसे तो रूमर है कि यह फोन चाइना में लॉंच हो चुक है जिसका नाम है 12S और 12S प्रो इसको रिल सबसे पहले डिस्प्ले पर आते हैं इसके अंदर आपको 6.7 इंच का FSD प्लस OLED डिस्प्ले मिलता है जो कि एक AMOLED डिस्प्ले है साथ हे 120Hz का रिफ्रेश रेट, HDR10 प्लस का सपोर्ट और गुरिला ग्लास 5 का प्रोडेक्शन भी मिलता है तो यहां डिस्प्ले सेक्शन में को अब इसके अंदर करना चाहते हैं, मल्टिमीडिया के अंदर जो भी वीडियो देखना चाहते हैं इसके अंदर आप कुछ भी गेम खेलिएगा तो डिस्प्ले वाइस आपको कोई भी प्रोब्लम इस फोन में नहीं होगा और अब रहा बात इसका प्रोसेसर का तो इसके अं काम सुनके समझ में नहीं आ रहा हो कि यह डाइमेंसिटी 8100 कितना अच्छा परफॉर्म करेगा आपका तो इसको अगर आप स्नाप ड्रागन में देखने जाएगा कंपेर करने जाएगा तो यहां आपको मिलेगा 872 888 के बीच का प्रोसेसर तो और आप इसके अंदर करना च कमरा इसके बाद आपको 8 एलियर पिक्सल का ट्रिपल कमरा मिलेगा बैक में और में सिंगल कैमरा जोटी मेंोगा मेरा वो Samsung के तरफ से आता है, तो overall आपको बहुत अच्छा quality फोटो देने वाला है, रहा बात वीडियो का, तो back camera में आप 8K नहीं, 4K का record कर सकते हैं, वो भी 30fps तक है, और फिर वहीं front camera के अंदर आप 1080p का record कर सकते हैं, 30fps तक, तो अब आज आते हैं इसके बाद इस phone के battery पर, तो य 120W का charger आएगा आपको, वो इस phone को support करेगा, तो अगर आप 67W का charger से satisfied है, आपको बहुत speed charge करके दे दे रहा है, जैसा आपका requirement है, तो ठीक है, वन्द अगर आपको और fast charging चाहिए, तो 120W का charger बाहर से ले लिजे, और लगा दीजे चार्ज में, fast charge हो जाएगा, software में इसके 5.2 मिलने वाला है, Wi-Fi 6 आएगा, 7 5G band आपको मिलेगा इसके अंदर, GPS मिलने वाला है, LPDDR5 आएगा, और साथ में UFS 3.1 भी मिलेगा, तो ये तो overall phone का specs, आप बात करते हैं, इसका price कितना है, लेकिन उससे पहले RAM और ROM के बार में बात कर लें, तो ये दो RAM variant में आएगा, एक 8 12GB, एक 12GB, 8GB के अंदर आपका आएगा 128GB और 256GB का ROM, और 12GB RAM के अंदर आएगा 128GB और 256GB का ROM, तो चलिए अब इस phone का price के बार में आ जाते हैं, तो ये phone जो चाइना में launch हुआ, जिस price में launch हुआ है, उसी साब से अगर इंडिया में देखे कि क्या price में launch होने वाला है, तो आप PROX आप समझ लेजिए, 42,000 to 45,000 के बीच में ये phone आपका इंडिया में launch हो जाएगा, तो आप conclusion के बार में बात करते हैं, ये phone आपको लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, इसका अंतजार करना चाहिए, या नहीं करना चाहिए, तो simple है कि अगर आप 40,000 से 45,000 इस phone के लिए तो मेरे खाल से आपको इससे बहुत अच्छा-च्छा phone मिल जाएगा market में, आप IQ लीजिए, आप Samsung लीजिए, या फिर आप Realme ले लीजिए, OnePlus ले लीजिए, उसमें भी आपको बहुत अच्छा-च्छा variant मिल जाएगा, जो कि इससे अच्छा processor भी provide करेगा, और overall एक अच्छ 5000 तक ये phone में जा सकते हैं, तो 50,000 में आप इससे अच्छा OnePlus 20 ले सकते हैं, और साती में IQ 10 series का भी phone आने वाला है, और 9 TV आने वाला है, उसके अंदर भी specs बहुत अच्छा और underrated phone है, क्योंकि इसका price बहुत कम है, तो वो phone भी आप देख सकते हैं, अगर आप इस range का phone लेना च करेंगे, तो चलिए मिलते हैं next video में, till then take care, stay safe